गुलमर्ग हिल स्टेशन भारत के कश्मीर के बारामुला जिले में स्थी थे गुलमर्ग को देखकर हर परेटक इसे धर्ती का स्वर्ग कहता है गोर्तलपी की जो भी परेटक कश्मीर आते हैं वे सभी गुलमर्ग की गंडोला राइट को जरूर इंजॉय करते हैं तदह यह कश्मीर टूरिजम का सबसे बड़ा आकर्शन है गुलमर्ग की गंडोला राइड दुनिया की दूसरी सबसे लंबी और दूसरी सबसे उची केबल कार राइड है गुलमर्ग की गंडोला राइड की जानकारी इस वीडियो में विस्तार से दी गई है परन्तु उससे पहले ये जरूरी है कि हम कश्मीर यात्रा की हर छोटी से छोटी जानकरी प्राप्त कर लें यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दवाईएगा जम्मू कश्मीर की घर्मियों की राजधानी श्रीनगर देश का एक प्रमुक परेटन स्थल है यदि आप धर्दी का स्वर्ग अर्थात कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो श्रीनगर केसे पहुचे यह आपके सामने सबसे बड़ा सवाल होता है श्रीनगर तक सीधी रेल सेवा नहीं है यहां केवल सड़क और वायू मार्क के जरी ही पहुचा जा सकता है जेलम नदी के किनारे बसा श्रीनगर डलजील खुपसुरत गार्डन और हाउस बोट के लिए प्रसिद्धे श्रीनगर में इस्थिर डलजील चारो वोर से मुगल गार्डन से गिरिये और इसमें हाउस बोट इस्थिते तता शिकारे चलते हैं गोर्तलब है कि श्रीनगर सडक मार के जरिये पूरे देर से जुड़ा हुआ है श्रीनगर बस के जरिये आसानी से पहुचा जा सकता है श्रीनगर तक दिल्ली पंजाब हर्यना आदि कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्रिनगर के लिए सड़क के रास्ते अगर आप श्रिनगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रिनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रिनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपए है तथा 18-19 घंटे का समय यादरा में लगता है इसी प्रकार जम्मू से श्रिनगर 246 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपए है बस दोरा जम्मू से श्रीनगर पहुशने में लगबग 7.5-8 गंटे का समय लगता है सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय ज़्यादा लगता है लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है एसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुत्फ आप हवय यात्रम नहीं उठा पाएंगे आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं परन्तु जम्मू से श्रीनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रीनगर तक रेल सेवा नहीं है श्रीनगर बस स्टेंड पर उतरने के बाद आप आटो रिक्षा या टेक्सी से आपकी होटल या हाउस बोट तक पहुंच सकते हैं आटो रिक्षा का किराया बहुत कम होता है जो की दूरी के आधार पर लिया जाता है एरो प्लेन से श्रीनगर पहुंचना थोड़ा सा महेंगा जरूर है लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यह है श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शेहर से उड़ान सिवा उपलब दे एरोप्लेन के जरी दिल्ली से नौन स्टाफ फ्लाइट से श्रिनगर पहुचने में करीब देड़ घंटा लगता है यदि आप दो से तीन महिने पहले फ्लाइट का टिकेट बुक करा लेते हैं दिल्ली से श्रिनगर का नौन स्टाफ फ्लाइट का किराया केवल 2500 से 3000 रुपे पड़ता है यदि आप वन या टू स्टाफ फ्लाइट चुनते हैं तो किराया और भी कम हो जाएगा एरोप्लेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रिनगर जाईए एर एशिया, इंडिगो, स्पाइस जेट, गो एर, एर इंडिया आधी, एरलाइंस, दिल्ली से श्रिनगर के लिए प्रती दिन कई उडाने संचलित करती है श्रिनगर एरपोर्ट पर उतरने के बाद आपको अपने होटल अत्वा हाउस बूर्ट तक जाने के लिए टेक्सी करनी पड़ेगी क्योंकि आटो रिक्षा तथा बस आपको एरपोर्ट पर नहीं मिलेगी श्रिनगर एरपोर्ट से श्रिनगर सिटी अत्वा डल जिल तक का टेक्सी का किराया 700 से 800 रुप है आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तता टेक्सी वालों की मोनोपोली है श्रिनगर की डल जिल के हाउसबोर्ट में कुछ समय न बिताना चाहे आप हाउसबोर्ट को एक दिन के लिए अनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रिनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोर्ट बुक कर सकते हैं houseboat का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ luxury houseboat का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बज़ट के अनुसार houseboat चुन सकते हैं यदि आप online houseboat बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि online sites बहुत भारी discount देती है आप श्रीनेगर में पहले दिन hotel की बजाए houseboat ही बुक करें houseboat पर आपको breakfast, lunch तता dinner की भी सुविधा मिलेगी परन्तु आप houseboat पर केवल breakfast का ही package ले क्योंकि houseboat का खाना ज्यादा अच्छा तता hygienic नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नॉन वेज रेस्टोडेंट है आप houseboat की बजाए वहाँ lunch या dinner करें houseboat पर check-in करने के बाद आप houseboat पर चाय अत्वा coffee के साथ डल जिल को निहार सकते हैं तता houseboat पर घूम सकते हैं शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की कॉस्ट साड़े 500 रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो कॉस्ट 800 रुपे होती है यह कोस्ट पूरे शिकारे की होती है एक शिकारे पर अधिक्तम चार लोग बेट सकते हैं तथा यदि आप चार से ज़्यादा सदस हैं तो आपको दो शिकारे के राये पर लेने होंगे शिकारा आपको हाउसबोर्ट से पिक करेंगे तता वापस आपके हाउस बोट पर ही ड्रॉप करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहेगी आप हाउस बोट के लावा शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकडों शिकारे टूरिस्ट के इंतिजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहते हैं शिकारा राइड के बाद आप राधा की रसोई अत्वा विशाल वेशनो भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों रिस्टोरेंट वेजिटेरिन हैं, खाना बहुत स्वादिस्ट हैं तता रेट भी रिजनेबल है यह रिस्टोरेंट डल जिल में हाउसबोट की श्रंकला के पास इस्तित हैं रात में आप हाउसबोट से श्रागर की खुबसूरती नहारे हैं उसके बाद आप house boat में rest करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मीर में पहला दिन समाप्त होता है दूसरे दिन आप सुभा house boat पर breakfast करें तथा अपना सामन पेक करें तथा पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें house boat से आप नाव के द्वारा किनारे पर आए तथा किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती है उनमें से एक कोवा पहलगाओं जाने के लिए बुक करें श्रीनगर से पहलगाओं की दूरी लगभग 152 किलोमेटर है तथा टेक्सी का किराया पच्चिसो रूपे है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुपसूरत साइट्स जैसे की अवन्तिपूर रूइन्स दिखाता हुआ ले जाएगा अवन्तिपूर रूइन्स ग्यारो सो साल पुराना राजा अवन्ति वर्मन द्वारा निर्मित भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परनतु फिर भी देखने लायक है पहल गाउं पहुंचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे धाबे पर लंच कर ले आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनगर से 10 बजे सुबह पहल गाउं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तथा सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.5 बजे तक आराम से पहल गाउं पहुँच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दे तता होटल में चेक इन करें शाम की चाई या कफी आप होटल के बाहर लान में बरफिल ये पहाड़ों को देखते होए पिए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समप्त होता है तीसरे दिन सुबह पहल गाउं में अपने होटल में ब्रिकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी बेतवा वेली तथा अरू वेली लिए टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनों स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया पंदरा सो रुपे से आठा सो रुपे की बीच है पहल गाउं से चंदनवारी केवल पंदरा किलोमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुपसरत स्पोर्ट है जहां से उचे पहाड जूंते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहाँ अप्रिल से अक्टूबर के महिने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गएं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से गिरी यह घाटी पहलगाओं और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मार्ग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसुरत और बहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से घिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमें बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परिटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हर्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्वीटजर लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं गोमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रिकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकले है पहलगाउं से गुलमर्ग की दूरी एक सोचालिस किलोमेटर है तथा पहलगाउं से गुलमर्ग पहुँचने में चार से साठेशार घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग की लिए टेक्सी मिल जाईगी होटल वाले ततकाल टेक्सी बुला देते हैं टेक्सी का किराया पच्छिस सो से 3,000 रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह दस बजे भी पहलगाव से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप धाई बजे तक गुलमर्ग पहुँच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गुलम आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको पंद्रा सो रुपे में रूम मिल जाएगा। पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महेंगे होटल गुलमर्ग में ही है। इसलिए यहां के होटल आनलाइन ही बुक करें। अनिथ्था यह होटल वाले आपको लूट लेंगे। अगले दिन अर्थात पांचवे दिन आप अपनी होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद केबल कार राइड के लिए जाएं। जिसे कश्मीर में गंडोला राइड केते हैं। आप पोनी अर्थात गोड़े पर बेटकर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात इस् किसी करने की कता ही जरूरत नहीं है गंडोल राइट के दो फेज होते हैं पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपए है सेकेंड फेज कुंगदूर से अपरवात तक का होता है इसके किराया 950 रुपए होता है यहां किराया आने तथा जाने द पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगभग 12 मिनट उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉय किया जा सकता है अब परिटो के मन में यह सवाल उठता है कि फेज वन पर जाएं या फेज टू पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर्ग आते हैं तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों म पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज वन तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती हैं फेज टू पर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा ठक जाएंगे एक महतमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश बर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तथा वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवात में अ आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है तता गुलमर्ग से श्रिनगर पहुँचने में 1.5 से 2 घंटे का समय लगता है श्रिनगर पहुँचकर आप होटल बुक करें श्रिनगर में होटल का किराया कम होता है जो 1000 से 1500 रुपे के बीच होता है यदि आपने online होटल बुक कर रखिए तो आपका होटल बुकिंग का समय बचेगा श्रिनगर में होटल दो दिन के लिए बुक करें होटल में चेक इन करने के बाद आप टेक्सी बुक कर सकते हैं या आटो रिक्षा से श्रिनगर लोकल साइट सीन कर सकते हैं यदि ट्यूलिप गार्डन खुला हो तो उसे अवश्य देखने जाईएगा यहां गार्डन अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि ट्यूलिप फ्लावर साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप श्री नगर में चश्मेशाही, निशानदबाग तता शालिमार बाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही सम्मिलित रुप से मुगल गार्डन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग डल जील के किनारे ही इस्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में डल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेंट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकराचाय टेमपल देखने जाएं लोटते समय आप शिनगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी-कभी शुक्रवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्थिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्तगित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित है इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात साथवे दिन आप जल्दी ब्रिक्टफास्ट कर लें तता टेक्सी बुक करके सोन मर्ग के लिए निकलें सोन मर्ग श्रीनगर से 81 किलमेटर दूर है तता सोन मर्ग पहुंचने में 3 घंटे का समय लगता है सोन मर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोन मर्ग 11 बजे तक पहुंच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें सोनमर्ग में घुमने के लिए 5-6 गंडे का समय काफी होता है आप सोनमर्ग से वापष श्रिनगर के लिए शाम को 4 बजे निकल जाएं ताकि आप अंधेरा होने से पहले श्रिनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रिनगर का रास्ता रात में बहुत ज़्यादा सेफ नहीं है यदि आप ज़्यादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकलें। सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रीनगर में अपनी होटल में खाएं। अथवा आप डल लेक के किनारे स्थित रिस्टोरेंट में भोजन करें। रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिल्ली से श्रिनगर तता रिटर्न श्रिनगर से दिल्ली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का टेक्सी का कुल किराया 16,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का होटल तता हाउस बोट का किराया 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का भोजन का खर्च 14,000 रुपे चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम 4 से भाग देते हैं तो प्रतिवेक्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शांदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिवेक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए चल्दी कश्मीर गुमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेज करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उप्योगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू